Hello everyone, again welcome to my this video. और आज मैं बात करने वाला हूँ फा जेल के बारे में, जो कि पिगमेंटेशन में, डार्क स्पॉट्स में और डलनेस में, झाइयों में और ऐसे डार्क पैचेस हो जाते हैं फेस पर, तो ऐसी कंडीशंस में ये हेल्प करता है। सबसे बेस्ट स्किन ब्राइटनिंग जेल है, फेस स्किन ब्राइटनिंग जेल है और इसकी कंपोजिशन बड़ी अच्छी है। कोजिक एसिड इसमें, आर्ब्यूटिन है, मलबेरी एक्सट्रैक्ट है, विटामिन ई है, नियासिनामाइड है और एलेंटोइन है, ऑक्सीटोक्सोनेट है, विटामिन ई है, पी बार एक्सट्रैक्ट है। तो सबसे पहले मैं आपको इसकी इंडिकेशंस बता देता हूँ। तो मैंने इसकी कंपोजिशन आपको बता दी है और इसकी इंडिकेशंस है, ये आपको ब्राउनी पैची डिस्कलरेशन पैचेस हो जाते हैं या दाग धब्बे हो जाते हैं स्किन पर, ब्राउन ब्राउन पैचेस हो जाते हैं या हाइपर पिगमेंटेशन हो जाती है, झाइयाँ बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो ऐसी कंडीशन में आप फा जेल को परचेज़ कर सकते हैं किसी भी मेडिकल स्टोर से। और इसमें ऑक्टीनो ऑक्सेट कंपोजिशन है, कोजिक एसिड है, आर्ब्यूटिन है, मलबेरी एक्सट्रैक्ट है, विटामिन ई है, जो कि बहुत ज़्यादा पोटेंट स्किन ब्राइटनिंग एजेंट है, जो कि हेल्प करते हैं आपको पिग, आपकी पिगमेंटेशन को कंट्रोल करने में और स्किन फेस स्किन को ब्राइट करने में। तो इसका एक और भी फ़ायदा है, वो ये है कि ये सन इंड्यूस्ड यूवी डैमेज से होने से भी रोकता है, प्रोटेक्ट करता है। ठीक है गाइज। और सबसे अच्छी बात है ये मेलानिन के प्रोडक्शन को भी रिड्यूस करता है और जो आर्ब्यूटिन है और जो कोजिक एसिड है ये दोनों मिलकर अच्छे से काम करते हैं और स्किन को ब्राइट करते हैं। तो आपको ये जो जेल है वो किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा और ये तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ के बीच में इसकी रेंज होती है, डिपेंड करता है इसका इसकी क्वांटिटी कितनी है। और इसको सिर्फ आप मॉर्निंग में या नाइट में अप्लाई कर सकते हैं with the with the advice of your dermatologist. और ये सिर्फ एक्सटर्नल यूज़ के लिए है और ये डार्क स्पॉट्स और हाइपर पिगमेंटेशन में इस्तेमाल किया जाता है। और इसकी जो डोसेज है वो आपके डर्मेटोलॉजिस्ट ही प्रेस्क्राइब करेंगे, वही आपको बताएंगे कि इसका कैसे यूज़ करना है। बिना डॉक्टर की एडवाइस के आपको इसका यूज़ नहीं करना, नहीं तो साइड इफ़ेक्ट्स देखने को भी मिल सकते हैं। लेकिन अगर आपको इसको इसका यूज़ करना है तो सबसे पहले इसके लेबल केयरफुली पढ़ लें, इसकी डायरेक्शन पढ़ लें और इसको लाइट से बचा कर रखें, यानी सनलाइट में ना रखें अगर आप इसको रखना चाहते हैं, और इसको रेफ्रिजरेट में भी ना रखें और बच्चों से इसको दूर रखें। तो गाइज़ अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, लाइक कर देना, शेयर कर देना और जिस जिसको फेस पे झाइयों की प्रॉब्लम है उन उनको ये वीडियो शेयर कर देना ताकि वो भी अपनी झाइयों को रोक सकें चेहरे पे होने से। ठीक है गाइज़। और सबसे जो मेन बात है वो ये है, इसमें इसकी जो कंपोजिशन है वो बड़ी अच्छी है।
ठीक है गाइज़, तो इसमें बहुत सारे अल्टरनेट ब्रांड्स भी आते हैं, तो वो आप ख़रीद सकते हैं। और अगर इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन की बात करूँ तो कॉन्ट्राइंडिकेशन इस में इसकी कंफर्मेशन नहीं है, तो वो आपके डर्मेटोलॉजिस्ट ही बताएंगे कि किन किन कंडीशंस में इसको नहीं लगा सकते। तो ये खुद से सेल्फ मेडिकेट ना करें, खुद से ये ना लगाएं, नहीं तो आपको एडवर्स इफ़ेक्ट भी देखने को मिल सकते हैं। ठीक है guys, so guys till then take care, bye bye, thank you guys.